हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सभी अच्छे ही होंगे। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Candy Kids पे, जहां मैं आपके लिए हर रोज़ बहुत अच्छी अच्छी नई नई कहानियाँ लेकर आती हूँ। तो आज भी मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छी और इंटरेस्टिंग सी स्टोरी लेकर आई हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से एंड तक देखिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज की इस कहानी के किरदार हैं दो कबूतर और एक चिड़िया। तो चलिए दोस्तों, हम अपनी कहानी शुरू करते हैं। एक बार की बात है, एक बड़े से नीम के पेड़ की डाल पर दो कबूतर रहते थे। एक का नाम था मानक और दूसरे का नाम था गुटरू। गुटरू बहुत ही मेहनती, समझदार व चुस्त था, जबकि मानक बहुत ही आलसी था। मानक सारा दिन सोता रहता, उसे न तो अपने काम की फिक्र थी और न ही अपने रहने सहने की। और दूसरी तरफ गुटरू, जो कि उससे बिल्कुल उल्टा था। वह कड़ी धूप, तेज़ बारिश, आंधी तूफान में जाकर काम करने से भी नहीं कतराता था। गुटरू बाहर के खाने के लिए जो कुछ भी लाता, मानक उसी पर नज़र गड़ाए रखता था और बड़े ही भोले स्वभाव से गुटरू को देखता, ताकि वह उसे भी खाने को कुछ दे दे। गुटरू को मानक का भोला चेहरा देखकर उस पर दया आ जाती थी, इसीलिए वह अपने हिस्से का कुछ खाना भी मानक को दे दिया करता था। इसी के चलते मानक का गुजारा आराम से हो रहा था और बाहर से कुछ खाने को लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। बरसात के मौसम में गुटरू बरसात आने से पहले ही दूर दूर से तिनके इकट्ठे करके एक बहुत ही खूबसूरत सा घोंसला बना लेता था। बरसात का मौसम आने पर उसी घोंसले में मज़े से रहता था। और वहीं दूसरी तरफ मानक जब बरसात में भीग जाता था तो गुटरगू गुटरगू करते हुए गुटरू की तरफ देखता था। उसकी भोली सूरत और उसे भीगा हुआ देख गुटरू को फिर दया आ जाती थी। वह अपने स्वभाव के कारण मजबूर था। हर बार की तरह उसे मानक पर दया आ ही जाती थी, इसलिए वह उसे अपने घोंसले में किसी प्रकार घुसाकर बैठा ही लेता था। और मानक की ज़िंदगी तो बड़े आराम से बीत रही थी। उसे न तो काम करने की ज़रूरत पड़ती थी। ऐसा ही सभी कामों के लिए वह गुटरू पर ही निर्भर रहने लगा था। सारा दिन पड़े रहना, खाना आने पर खाना खा लेना और फिर लेट जाना।
जब कभी भी गुटरू को उस पर गुस्सा आता था तो वह अपनी वही भोली सी सूरत बनाकर बैठ जाता था। बेचारा अपने स्वभाव के मारा गुटरू को उस पर दया आ ही जाती थी, वह उसकी मदद कर ही देता था। गुटरू जब भी मानक को कहता कि वह भी मेहनत क्यों नहीं करता, उसे भी मेहनत करके खाना लाना चाहिए, उसे भी मेहनत करके घोंसला बनाना चाहिए ताकि बाद में उसे मुश्किलों का सामना ना करना पड़े, तो इसी पर मानक कोई ना कोई बहाना बनाकर टाल देता था और बरसात आने पर हर बार की तरह खुशामद करके गुटरू के घोंसले में घुस जाता था और बड़े ही आराम से बरसात के मौसम के मज़े लेता था। इस तरह मानक बिना मेहनत किए अपना काम चलाता जा रहा था और गुटरू दिन रात मेहनत कर रहा था, लेकिन मानक फिर भी उसकी कोई मदद नहीं कर रहा था। इसी तरह दिन बीतते गए और एक दिन उसी पेड़ पर एक चिड़िया रहने आई, जिसका नाम गुलमोहर था। गुटरू व मानक उसका साथ पाकर बहुत खुश हुए। समय बीतता गया और सब वैसे ही चल रहा था। गुलमोहर चिड़िया को मानक का यूँ सारा दिन पड़े रहना, कोई काम ना करना, सारा दिन गुटरू को ही परेशान करते रहना, उसका ऐसा स्वभाव उसे बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था। वह मानक को बहुत समझाती थी, लेकिन मानक की कान पर जूं तक न रेंगती थी। वह उसे सुनकर भी अनसुना कर देता था। धीरे धीरे मानक गुलमोहर चिड़िया को नापसंद करने लगा। अक्सर वह उसे झगड़ लेता था और उसे उस पेड़ से जाने के लिए कहता था। गुटरू को मानक का यह स्वभाव देख चिंता होने लगी थी। उसे यह लग रहा था कि अगर मानक ऐसे ही सभी के साथ लड़ता झगड़ता रहा तो भविष्य में उसे बहुत ही मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। चिंतित गुटरू ने कुछ दिन बाद गुलमोहर को इस बारे में बात की तो गुलमोहर चिड़िया बोली, गुटरू, इसमें मानक का दोष कम और तुम्हारा ज़्यादा है। गुटरू को गुलमोहर की बात समझ नहीं आई तो उसने बड़े ही आश्चर्य से पूछा, गुलमोहर, तुम ठीक तो हो? ये सब क्या कह रही हो? मैं उसका सारा काम करता हूँ, उसे दाना ला कर देता हूँ, उसे खाना देता हूँ, बरसात के दिनों में भी अपने घोंसले में भी उसे पनाह देता हूँ, तो फिर मेरा क्या दोष हुआ? गुलमोहर बड़े ही प्यार से मुस्कुराते हुए बोली, अरे यही तो तुम्हारा दोष है।
तुम्ही ने तो उसकी आदत बिगाड़ी है। तुम उसे अपने खाने का हिस्सा और अपने घोंसले में रहने की इजाज़त देते ही क्यों हो? चिड़िया ने गुटरू से गुस्से में पूछा। तो गुटरू बोला कि अगर मैं उसे खाना नहीं दूँगा तो वह बेचारा भूखा मर जाएगा। अगर मैं उसे घोंसले में रहने के लिए जगह नहीं दूँगा तो वह बरसात में भीग कर मर जाएगा। ऐसे कैसे मर जाएगा? क्या वह खुद जाकर अपना खाना नहीं बटोर सकता? क्या वह खुद अपकर अपना घोंसला नहीं बना सकता? गुलमोहर ने गुटरू से पूछा। हाँ, वह यह सब काम कर तो सकता है, गुटरू ने सिर झुकाकर जवाब दिया। तो फिर तुम उसे खाना देते ही क्यों हो? अगर तुम उसकी मदद करना बंद कर दोगे तो वह मेहनत करके खाएगा। उसे भी ठंडी गर्मी का एहसास होगा तो खुद अपना घोंसला बनाएगा। उसे तुमने कभी मेहनत करने का मौका ही नहीं दिया, हमेशा उसका सारा काम खुद करते रहे। गुटरू को गुलमोहर चिड़िया की बात अब धीरे धीरे समझ आ रही थी। अब उसने बिल्कुल वैसा ही किया जैसा गुलमोहर ने करने को कहा था। उसने न तो उसे खाने को दाना दिया और न ही रहने के लिए घोंसले में जगह दी। आलसी मानक दो दिन तक इसी ताक में बैठा रहा कि शायद गुटरू उसे खाने को कुछ दे दे। जब तीसरे दिन भी गुटरू ने मानक को खाने के लिए कुछ नहीं दिया तो भूख के कारण उसका बुरा हाल हो रहा था। अब उसे लग रहा था कि गुटरू उसकी मदद नहीं करेगा तो उसे अपने को खुद को बचाने के लिए खुद ही कुछ करना पड़ेगा। अब वह खुद खाने की खोज में निकल पड़ा और खाना लेकर ही वापस आया। यह देख गुटरू चिड़िया की सूझबूझ पर बहुत खुश हुआ। अब मानक का अपना लाया खाना भी उसे दो दिन तक चल जाता था। बरसात का मौसम आने पर गुटरू ने घोंसले के मामले में भी ऐसा ही किया। जब आलसी मानक को सारी बरसात बिना घोंसले के भीग भीग कर गुजारनी पड़ी तो अगले साल उसने भी बरसात आने से पहले ही अपना घोंसला तैयार कर लिया। अब धीरे धीरे वह भी मेहनती बनता जा रहा था। जब एक दिन गुलमोहर चिड़िया गुटरू से बोली, देखो गुटरू, तुमने इसे खाना दे देकर बेवजह इसकी सहायता करके तुमने ही इसकी आदत बिगाड़ दी थी। अब गुटरू और मानक को गुलमोहर चिड़िया की सारी बात समझ आ गई थी। अब मानक ने गुलमोहर से माफ़ी मांगी और आगे भी मेहनत करने का वादा किया। गुलमोहर ने मानक को माफ़ कर दिया और अब तीनों में गहरी मित्रता हो गई थी। तीनों साथ ही खाना लाते, साथ ही खाते और साथ ही इधर उधर उड़ने के लिए जाया करते थे।
मानक चिड़िया का धन्यवाद करता करता नहीं थक रहा था। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें सीखने को मिलता है कि आलसी व्यक्तियों की सहायता नहीं करनी चाहिए। इससे उसका आलस्य और भी बढ़ जाता है और वे परिश्रम से जी चुराते हैं। समय रहते अगर उन्हें सही सीख ना दी जाए तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो आज की वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और मिलते हैं कल ऐसी ही एक बढ़िया सी कहानी के साथ। तब तक के लिए अलविदा।